और जब Portugal की कोई भी कंपनी आपको किसी और कंट्री में भेजती है काम करने के लिए, France में, स्वीडन में, बेल्जियम में, Spain में, तो आपको कितने पैसे वहाँ पे बन जाएंगे। आपका Portugal का ही टैक्स जाता है, तो इससे आप लोगों को बहुत फ़ायदा होता है। और बहुत ज़्यादा लोग मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि जब हमारे पास Residence card Portugal का आ जाता है तो क्या हम कहीं पे भी काम कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा कंपनीज हैं जो आपको किसी दूसरे मुल्कों में काम के लिए भेजती हैं, आप उनसे खुद भी कांटेक्ट कर सकते हैं और कोई हिडन चार्जेस वगैरह नहीं है। और दो तीन दिन में Pakistan में मुलाकात होगी, जो Pakistan में लोग रहते हैं, जो मुझे प्यार करते हैं, तो थोड़ा इंतज़ार कर लें। So hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूँ कि अगर Portugal का Residence card है आपके पास तो क्या आप किसी और कंट्री में काम कर सकते हो या नहीं लीगली। तो इसके ऊपर पूरी डिटेल के साथ वीडियो है, क्योंकि Portugal में जॉब का बहुत मसला होता है और बहुत ज़्यादा लोग मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि जब हमारे पास Residence card Portugal का आ जाता है तो क्या हम कहीं पे भी काम कर सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों के पास बहुत गलत Information है कि हाँ भाई आप काम कर सकते हो, ये वो आप काम कर सकते हो, लेकिन इसमें कुछ अंदर की बात है जो मैं आपको बताने लगा। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन होता है आप लोगों की तरफ से पूछे जाने वाला वो यही है कि हाँ हम इस कार्ड के ऊपर क्या किसी और कंट्री में, Germany में, France में लीगली काम कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि सबको जाना तो Germany, France या स्वीडन, डेनमार्क जैसे कंट्री में है काम के लिए, क्योंकि ऑफ कोर्स वहाँ पे हम लोग पैसे थोड़े ज़्यादा कमा लेते हैं, तो अच्छी बात भी है। तो एनीवे एक एक चीज़ आपको बताने लगा हूँ, और अगर तो आप न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें, और ये मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जिसको रिप्लाई नहीं आता तो दोबारा मैसेज कर दिया करो, क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि सबको ही रिप्लाई दूं, लेकिन सबको रिप्लाई देने में यार बहुत टाइम भी लग जाता है। तो एनीवे हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम सबको पता है कि Portugal एक शेंजन कंट्री है, ठीक है, और इसका पासपोर्ट भी बहुत हाई लेवल पे है और लोग यहाँ पे आना चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के हवाले से। Portugal की इमिग्रेशन का सिस्टम बहुत अच्छा है, क्योंकि अगर हम France में जाते हैं, Germany में जाते हैं, तो वहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन का सिस्टम बहुत ही बहुत प्रॉब्लम वाला है, क्योंकि मेरी भी सारी लाइफ वहाँ की है, Germany की, लेकिन मुझे डॉक्यूमेंट्स Portugal नहीं दिए हैं और मैं बहुत रिस्पेक्ट भी करता हूँ एंड Portugal बहुत ही अच्छा कंट्री है। लेकिन यहाँ पे Portugal में आप लोग इतने पैसे नहीं कमा सकते अगर आप किसी के अंडर काम करते हो या किसी के पास काम करते हो। तो जैसा कि आप सबको पता है कि Portugal में ज़रा जॉब का भी मसला है, लोगों को जॉब वगैरह के चांस भी कम होते हैं और यहाँ पे इनकम भी थोड़ी कम है, क्योंकि अगर हम Germany की बात करें वहाँ पे हमें पर आवर का एक घंटे का अलेवन टू ट्वेल्व यूरो मिलता है, और अगर हम Portugal की बात करें तो हमें साढ़े चार या पाँच यूरो पर घंटा के हिसाब से मिलता है, तो बहुत डिफरेंस है। ओके, Portugal में Basic salary सात सौ साठ यूरो है और Germany France की थोड़ी ज़्यादा होती है। तो लोग क्या चाहते हैं कि हम Portugal के document's ले लें, जैसे कि मुझे मिल गया और बहुत बहुत ज़्यादा लोग हैं, तो लोग ये चाहते हैं कि हमें कार्ड मिलने के बाद हम France चले जाएं, Germany चले जाएं, और वो लोग वहाँ पे काम भी करते हैं, लेकिन वो लीगली काम नहीं करते, क्योंकि अगर आपके पास Portugal का Residence card आ जाता है और उस कार्ड के ऊपर आप कहीं पे भी ट्रैवल कर सकते हो, कहीं पे भी इंडिया, Pakistan अपनी फैमिली को मिल सकते हो, कहीं पे भी जा सकते हो, इवन कनाडा, मैक्सिको तक भी जा सकते हो आप। ओके, लेकिन आप लीगली काम नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे अगर आपने Portugal से Germany में जाना है, आप चले जाएंगे, ट्रैवल करें, मज़े करें, लीगली काम आप नहीं कर सकते। और जो लोग वहाँ पे काम करते हैं तो वो कैसे करते हैं, उनके कुछ रिलेटिव्स होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर किसी के पास Residence card है Portugal का, तो उसका ऑफकोर्स कोई जानने वाला होता है, किसी का डेनमार्क में होता है, किसी का बेल्जियम में होता है, किसी का स्वीडन में होता है, तो फिर लोग अपने रिश्तेदारों या अपने दोस्तों के पास चले जाते हैं और फिर वो वहाँ पे ब्लैक में काम करते हैं, मीन के छुप के काम करते हैं। और इसमें रिस्क भी होता है, जो कि मैं आप लोगों को बिल्कुल प्रेफर नहीं करता। प्लीज़ don't do that, क्योंकि अगर अल्लाह ना करे आप पकड़े जाते हो तो आपका Residence card भी खतरे में पड़ जाता है। और जो लोग Portugal के Residence card के ऊपर लीगल किसी और कंट्री में काम करना चाहते हैं, तो मैं आप लोगों को बता दूं उसका तरीकाकार क्या है, क्योंकि आप लोगों के पास बहुत गलत Information है। बहुत लोग जाते हैं और कुछ लोग कंपनी के थ्रू जाते हैं। और अभी मैं आप लोगों को ये बात बता दूं, क्लियर कर दूं कि जिनके पास Residence card आ जाता है वो लीगली काम भी कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा कॉम्प्लिकेशंस वाला होता है। कॉम्प्लिकेशंस मीन कि Portugal में कुछ ऐसी एजेंसीज हैं जो आपको दूसरे कंट्री में काम करने के लिए भेजते हैं, लेकिन उनकी रिक्वायरमेंट क्या है कि आपके पास मस्ट Residence card होना चाहिए। जैसे कि मेरा एक दोस्त भी है, उसके पास Residence card तो Portugal का है, लेकिन वो काम Spain में करता है, और एक मेरा दोस्त बेल्जियम में काम करता है। मैं आपको बता भी देता हूँ कि मेरा दोस्त कौन सी कैटेगरी में काम करता है। जो मेरा Spain वाला दोस्त है वो सोलरों का काम करता है। सोलर मीन के जिसको आप इलेक्ट्रिशियन का काम कह सकते हो। वहाँ पे बहुत बड़े बड़े सोलर्स होते हैं और उनको उठाना भी होता है, गार्डर्स भी होते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम बोल लो तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। और एक मेरा दोस्त जो बेल्जियम और स्वीडन में काम करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंपनीज हैं Portugal में जो आपको Portugal से किसी और कंट्री में सेंड करती हैं और वो लीगल होते हैं। और उसका प्रोसेस क्या है? उसका प्रोसेस ये है, आप काम तो France में करते हो, Germany में करते हो, लेकिन टैक्स आपका Portugal में जाएगा। आपका टैक्स Portugal का जाता है तो इससे आपको फ़ायदा होता है, मतलब कि ये काम लीगल होता है। मैंने आप लोगों के साथ अपने दोस्तों का एक्सपीरियंस शो किया है, और भी बहुत ज़्यादा लोग हैं जो Portugal का Residence card लेके किसी और कंट्री में जाके काम करते हैं, लेकिन किसी कंपनी के थ्रू वो जाते हैं। मैं बार बार आपको कह रहा हूँ। और जब Portugal की कोई भी कंपनी आपको किसी और कंट्री में भेजती है काम करने के लिए, France में, स्वीडन में, बेल्जियम में, Spain में, तो आपको कितने पैसे वहाँ पर बन जाएंगे ये भी आपको बता देता हूँ। मैं अपने दोस्त की सैलरी आपको बताने लगा हूँ ताकि आप लोगों का काफ़ी माइंड सेट हो जाए। उसको मिलते हैं टैक्स कट कटा के तेरह सौ यूरो मिलते हैं, ओके। और जो स्वीडन वाला दोस्त है उसको एक टाइम का खाना मिलता है, लेकिन उसको स्टार्ट में बताया गया था कि हम आपको दो टाइम का खाना देंगे, लेकिन उन्हें एक ही टाइम का खाना वहाँ पे कंपनी की तरफ से मिलता है, बाकी उन्होंने खुद ही मैनेज करना होता है। लेकिन फिर भी चलो ठीक है, वो पंद्रह सोलह सौ कमा लेता है। और अगर ये देखा जाए तो ठीक भी है, अगर आपको Portugal की कंपनी किसी और कंट्री में सेंड करती है, काम के लिए भेजती है, अगर आपको तेरह चौदह सौ पंद्रह सौ बन जाता है और आपका Portugal का ही टैक्स जाता है, तो इससे आप लोगों को बहुत फ़ायदा होता है। तो मतलब कि ये हैंडसम इनकम है, ठीक है, मतलब कि आप कह सकते हो ये बहुत अच्छा है, इससे आपका गुजारा अच्छे से हो जाता है, आप अपनी फैमिली को पैसे भी ट्रांसफ़र कर देते हो, क्योंकि हम इंडियन पाकिस्तानी हेल्प करनी होती है, तो इससे आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा कंपनीज हैं जो आपको किसी दूसरे मुल्कों में काम के लिए भेजती हैं, आप उनसे खुद भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
और कोई हिडन चार्जेस वगैरह नहीं है। कोई कंपनी अगर आपको ये कहे या कोई इंसान भी, इंसान से याद आया Portugal में यहाँ पे कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आपको जॉब लगवाने के भी पैसे लेते हैं, तो प्लीज़ आप इन लोगों से दूर रहा करें या थोड़ी तो कोशिश तुसी लोग आप करा करो ना। पुट्ठे काम आप खुद करते हैं तो ये अच्छा नहीं है, तो प्लीज़ आपने खुद से कोशिश करनी है। कुछ कंपनीज को मैं भी जानता हूँ, अगर आपको चाहिए तो मैं भी आपको उनका नंबर वगैरह सेंड कर दूंगा, आप खुद ही उनसे कांटेक्ट करें, आप अपनी किस्मत आजमा लें। लेकिन कोई हिडन चार्जेस नहीं है। कोई भी कंपनी कोई हिडन चार्जेस आपसे लेती है तो समझो वो ब्लैक है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये लीगल है, लेकिन आपके पास Residence card होना ज़रूरी है मेरे दोस्त। जब तक आपके पास Residence card नहीं है, आप लीगली किसी और कंट्री में जाके काम नहीं कर सकते। तो मैंने आपको दोनों रास्ते बता दिए हैं। एक वो जो ज़्यादा लोग चूज़ करते हैं, वो कंपनी के थ्रू तो जाते नहीं है, वो ब्लैक में ही काम करते हैं और बाद में वो पकड़े जाते हैं तो उनको बहुत मसला होता है। तो आपके पास एक अच्छी वाली ऑप्शन है, आप वो चूज़ करें। थोड़ी सी मेहनत करनी होती है, थोड़ी सी कोशिश करनी होती है आप लोगों ने। अगर किसी एक का भी काम हो जाता है तो बहुत अच्छा है, आप लोग अच्छे से पैसे कमा लेते हो, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर लेते हो, तो थोड़ी सी एफर्ट तो आपको करनी ही पड़ेगी। और वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि Portugal में ईमेल कौन सी चल रही है। तो जनाब 23 जनवरी 2021 की ईमेल लोगों को आ गई है और दो तीन दिन में Pakistan में मुलाकात होगी। जो Pakistan में लोग रहते हैं, जो मुझे प्यार करते हैं, तो थोड़ा इंतज़ार कर लें। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैंने आपको एक एक चीज़ क्लियर कर दिया। और फिर भी अगर मुझसे कोई चीज़ छूट गई है या मेरे माइंड में नहीं आई, आप मुझे कमेंट्स कर सकते हो या मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं रिप्लाई दे दूंगा। I love you all, keep supporting me, अपना बहुत याद रखिए और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। Best of luck, take care, bye.